हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं जैसे कि जब भी आप योनो एप्लीकेशन में अपना एम पिन एंटर कर रहे हैं और वहां पर आप लॉगिन करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ रहा है, we are unavailable to process your request, please try again, ठीक है, यानी कि ट्राई लेटर, ठीक है। यहाँ पर आप ओके पे सिंपली क्लिक कर देते हैं तो इस तरीके की जो प्रॉब्लम आ रही है और आप अपना एम पिन भी सही डालना है पर आप इसमें लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, तो इस प्रॉब्लम को हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं चलिए जान लेते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता दूं, मैंने इस प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व कर लिया है। आपको अपनी योनो एप्लीकेशन है यहाँ पर मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ, ठीक है। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक कर देना। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना एम पिन एंटर कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस प्रॉब्लम को यहाँ पर सॉल्व कर लिया है और मैं अपना यहाँ पर जो अकाउंट है वो पूरी तरीके से यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। सबसे पहले आप पे यहाँ पर जाएंगे प्ले स्टोर में, ठीक है। प्ले स्टोर में आपको यहाँ पर लिख देना है S B I YONO application, ठीक है। आपको ये देख लेना है कि इसका कोई अपडेट तो नहीं आया है। अपडेट नहीं आया है तो आपको यहाँ से कट करना है और आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। आपको यहाँ पर लिख देना है ऐप मैनेजर, ठीक है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ऐप एंड मैनेजर, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं मैनेजर इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, तो आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पर ऐप लिस्ट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। अब जितने भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन में होंगे वो आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब आपको वही एप्लीकेशन इसमें देखना है। इसी के साथ में आपको एक सेटिंग यहाँ पर और करना है और आराम आराम से आप योनो एप्लीकेशन को यूज कर पाएंगे अपने फ़ोन में। जैसे कि ये है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर मिल जाएगा स्टोरेज का ऑप्शन, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर क्लियर डाटा कर देंगे, ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पर कर देता हूँ इस तरीके से। उसके बाद में आपको फिर यहाँ पर जाना है और आपको यहाँ पर एक बार अपडेट कर लेना है, अगर आपका अपडेट नहीं है तब, ठीक है। उसके बाद में आप इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, रजिस्टर नाउ पर सिंपली क्लिक करना है, परमिशंस को आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद में अपने नंबर से यहाँ पर वेरीफाई कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर वेरीफाई कर लेता हूँ और आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भी आता है जब भी आप इससे वेरीफाई करते हैं। अभी तो ये आपका फ़ोन है, उस फ़ोन के अंदर सिम है कि नहीं है, तो इस चीज़ के लिए यहाँ पर ये चेक करता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं system for your mobile number, यानी कि चेक हो रहा है, ठीक है।
और ये बिल्कुल सही है, तब आपका यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा, यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्लीज़ वेट, ठीक है। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा इंतज़ार कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर इंतज़ार कर देते हैं जब तक। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कर दीजिएगा video को लाइक। तो यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डालेंगे और आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है, इस नेक्स्ट के ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा प्रोसीड, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में अपना यूजर नेम और आपको यहाँ पर पासवर्ड, इसी के साथ में आपको रेफरल कोड में कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। तो अगर आपका यहाँ पर यूजर नेम आपको पता नहीं है तो आपको बता दूँ, इस पर मैंने पहले ही video बना दी है कि अपना यूजर नेम और आपको यहाँ पर पासवर्ड किस तरीके से पता करना है, तो उस video को देख सकते हैं, वो आपको स्क्रीन पर लास्ट में शो हो जाएगी। तो चलिए मैं यहाँ पर अपनी डिटेल्स डाल देता हूँ। उसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, जिसे हम वन टाइम पासवर्ड भी बोलते हैं, ठीक है। तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर कर देना है, जैसे कि हमारे पास यहाँ पर आ चुका है अट्ठासी बत्तीस और आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है चौहत्तर, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर डाल देते हैं। उसके बाद में हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा, तो अपना यहाँ पर एम पिन बना लेना है। तो चलिए हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। अब आपको यहाँ पर छः अंकों का कोई भी एम पिन बना लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर एम पिन बना लेते हैं। तो उसके बाद में एम पिन बनाने के बाद में आपको नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देना है और आपका देख पा रहे हैं यहाँ पर कंग्रेचुलेसन, आप यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर रजिस्टर हो चुके हैं, ठीक है। उसके बाद में आप यहाँ पर ओके करेंगे और आप इस एप्लीकेशन के अंदर एंटर कर जाएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है, और एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो video अगर आपको अच्छी लगी है तो video को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में, ठीक है।